केंद्र सरकार ने आने वाले अनलॉक वन की गाइडलाइन जारी कर दी। उसके पश्चात Maharashtra सरकार ने गाइडलाइन जारी की और उसके साथ ही आज अमरावती जिलाधिकारी ने भी एक जून से चलने वाले अनलॉक वन में दिशा निर्देश जारी किए। केंद्र और राज्य सरकार के अनुसार तीन टप्पों में तीन जून से धीरे धीरे कार्यों को छूट दी जाएगी। इसके पूर्व दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार दुकानें व आस्थापना सुबह नौ से पाँच बजे तक शुरू रहेंगे। प्रतिष्ठान शुरू रहते हुए ग्राहकों के लिए पार्किंग की व्यवस्था करने के लिए आयुक्त महानगर पालिका, मुख्याधिकारी नगर परिषद एवं नगर पंचायत को नियोजन का जिम्मा सौंपा गया। ई कॉमर्स के क्षेत्र में सभी प्रकार के आवश्यक व बगैर आवश्यक सेवा शुरू करने की अनुमति रहेगी। महानगर पालिका क्षेत्र में सभी प्रकार की बांधकाम कार्य सार्वजनिक, निजी, सरकारी जिन्हें अनुमति प्रदान की गई वह सब शुरू रहेंगे। बरसात पूर्व किए जाने वाले कार्य सभी प्रकार के सार्वजनिक, निजी और सरकारी शुरू रहेंगे। सभी प्रकार के सार्वजनिक सरकारी कार्यालय जिसमें कुल कर्मचारी के पाँच प्रतिशत या दस, इसमें से जो भी संख्या ज़्यादा होगी उतने कर्मचारी के साथ शुरू रहेंगे। महानगर पालिका द्वारा अनुज्ञप्ति प्राप्त अन्न व एवं औषधि प्रशासन ने दी गई अनुमति वाले रेस्टोरेंट और होटल से घर पहुंच से, सेवा भी की जा सकेंगी। ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग को अनुमति रहेगी, इन्हें प्राथमिकता भी दी जाएगी। निजी ट्रांसपोर्ट के लिए फोर व्हीलर में दो व्यक्ति और टू व्हीलर में एक व्यक्ति की अनुमति रहेगी। इससे पूर्व जिन प्रतिष्ठानों को शुरू रखने की अनुमति दी गई वह शुरू रहेंगे। केंद्र व Maharashtra सरकार के निर्देश अनुसार अमरावती भी तीन फेजों में अलग अलग दिशा निर्देश के द्वारा शुरू रहेगा। फेज वन में निम्नलिखित दिशा निर्देश जारी रहेंगे। यह निर्देश तीन जून 2020 से लागू हो गए। सार्वजनिक स्थान पर जॉगिंग, साइकिलिंग, वॉकिंग इनकी सुबह पाँच बजे से सात बजे तक अनुमति दी गई है, किंतु साथ ही सामूहिक रूप से और ज़्यादा दूर तक जाने को मनाही है। लोगों को साइकिल चलाने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा, जिससे सामाजिक दूरी रखने में सहायता होगी। स्वयं रोजगार से संबंधित काम, प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिशियन, तांत्रिक, मैकेनिकल काम सामाजिक अंतर का नियम पालन करते हुए मास्क एवं सैनिटाइजर का उपयोग करना आवश्यक रहेगा। सभी प्रकार के वाहन रिपेयरिंग, गैरेज, वर्कशॉप इन्हें ग्राहकों को निश्चित समय देकर कार्य की अनुमति रहेगी।
फेज टू के लिए निर्देश जारी। यह निर्देश 5 जून 2020 से लागू रहेंगे। सभी प्रकार के बाजार पेठ क्षेत्र में स्थापित दुकान, मॉल्स एवं मार्केट कॉम्प्लेक्स छोड़कर फेज़ वन, फेज़ टू इस तत्व पर सम विषम बारी बारी को से सुबह नौ से पाँच बजे तक सशर्त अनुमति दी जाएगी। इस हेतु मनपा आयुक्त, नगर परिषद मुख्याधिकारी, नगर पंचायत को नियोजन करने के निर्देश दिए गए। दुकानें एवं प्रतिष्ठान शुरू रहते हुए ग्राहकों की पार्किंग की व्यवस्था करना है। कपड़े एवं रेडीमेड कपड़े खरीदी करते समय ग्राहकों को ट्रायल करने की अनुमति नहीं रहेगी। साथ ही खरीदी किया हुआ माल बदलकर नहीं मिलेगा, वह वापस नहीं होगा। दुकान में खरीदी करते समय सामाजिक अंतर का नियम पालन करवाने की जिम्मेदारी दुकानदार की रहेगी। इस हेतु मार्किंग करना, टोकन देना और घर पोस्ट डिलीवरी की अनुमति दी जाएगी। ग्राहकों ने खरीदी के लिए जाते समय या तो पैदल जावे या साइकिल का उपयोग करे। जहां तक आवश्यक हो उतनी ही दूरी तय करे। नज़दीकी दुकान से सामान खरीदे। सामाजिक दूरी व अन्य नियमों का पालन न होने पर या ऐसा दिखाई दिए जाने पर उस प्रतिष्ठान पर, दुकान पर सक्षम अधिकारी द्वारा कार्रवाई करके दुकान सील की जाएगी। सार्वजनिक स्थान से टैक्सी, ऑटो का उपयोग करते समय केवल दो व्यक्तियों को ही अनुमति रहेगी और टू व्हीलर पर सिर्फ एक व्यक्ति। फेज तीन के दिशा निर्देश। फेज तीन में निम्न दिशा निर्देश दिए गए जो 8 जून 2020 से लागू होंगे। लाइसेंस प्राप्त उपक्रम को शुरू करने के लिए किसी भी प्रकार की शासकीय अनुमति की आवश्यकता नहीं होगी। स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स, खेल मैदान, अन्य सार्वजनिक स्थान व्यक्तिगत खेल के लिए खुले रहेंगे, लेकिन प्रेक्षकों को यह टीम या टीम को खेलने की मनाही रहेगी। सभी प्रकार के शारीरिक एवं अन्य व्यायाम करते हुए सोशल डिस्टेंस के नियम का पालन करना होगा। इसका नियोजन जिला क्रीड़ा अधिकारी द्वारा किया जाएगा। अंतर जिला बस सेवा 50 प्रतिशत प्रवासी सोशल डिस्टेंसिंग का नियम पालन करते हुए अनुमति दी जाएगी। इसके नियोजन की जिम्मेदारी विभागीय नियंत्रक Maharashtra राज्य परिवहन को दी गई है।
इस लॉकडाउन के दौरान निम्न एक्टिविटी बंद रहेंगी। अमरावती शहर जिलों में शहरी व ग्रामीण भाग में संचार बंदी के काल में निम्न सेवाएं प्रतिबंधित रहेगी। सभी प्रकार के स्कूल, कॉलेज, प्रशिक्षण केंद्र, निजी ट्यूशन क्लासेस, कोचिंग क्लासेस सभी बंद रहेंगे। सभी प्रकार के सिनेमागृह, शॉपिंग मॉल, व्यायामशाला, जल तरण तालाब, मनोरंजन उद्यान, नाटक गृह, बार, थिएटर, मंगल कार्यालय, अन्य सभी मनोरंजन केंद्र बंद रहेंगे। सभी प्रकार के सामाजिक, राजकीय, खेल, मनोरंजन, शैक्षणिक, सांस्कृतिक, धार्मिक कार्यक्रम एवं स्नेह सम्मेलन लॉकडाउन के समय बंद रहेंगे। सभी प्रकार के धार्मिक स्थल, पूजा स्थल सभी नागरिकों के लिए संचार बंदी के काल में बंद रहेंगे। सभी प्रकार के होटल, रेस्टोरेंट, लॉजिंग संचार बंदी के काल में बंद रहेंगे।